जीतेंगे हम ये वादा करो, कोशिश हमेशा ज्यादा करो। जीतेंगे हम ये वादा करो, कोशिश हमेशा ज्यादा करो। किस्मत भी रूठे पर हिम्मत ना छूटे, किस्मत भी रूठे पर हिम्मत ना छूटे, तुम मजबूत इतना इरादा करो। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार pvrstudy में। तो साथियों, आपकी क्लास शुरू हो चुकी है। कक्षा दस की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स त्रिकोणमिति आप लोग पढ़ रहे हैं, प्रश्नावली आठ दशमलव दो। क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर नीचे दिख रहा है, क्यों भाई दिख रहा है कि नहीं? कोई तकलीफ किसी को नहीं ना? दिख रहा है ना? अच्छा दिख रहा है, सुंदर दिख रहा है, मैं भी सुंदर दिख रहा हूँ, क्यों? तो देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, करना क्या है जरा समझना। कह रहा है निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। देखो बाबू, इनके क्या करने हैं, हमें वैल्यू फाइंड करने हैं। लेकिन आपको एक चीज़ याद रहना चाहिए कि अगर आपको इनमें साइन साठ, कॉस तीस, साइन पैंतालीस, कॉस टेन ये घाचा पाचा याद नहीं है ना, तो आप इन सवालों को नहीं कर पाएंगे। इनका तरीका क्या है, याद कैसे करेंगे? बैठ के रट्टू टोटा बन जाएंगे, साइन तीस एक बटा दो, साइन तीस एक बटा दो, साइन तीस एक बटा दो, ऐसे नहीं करेंगे, नहीं पागल घोषित हो जाएंगे। इनका एक तरीका है, सिस्टम है, वैसे आपको करना है, आपको याद हो जाएगा। मैं पहले मान निकालने के बारे में शॉर्टकट थोड़ा तरीका बताऊंगा कि आप इन मानों को कैसे याद करेंगे। जैसे साइन तीस का मान एक बटा दो होता है, हाँ, कॉस तीस का मान अगर बात करें तो रूट तीन बटा दो होता है, टेन की बात करें बाबू अगर तीस की तो एक बटा रूट तीन होता है। आप कहोगे मास्टर तो का याद कहाँ से आया, क्योंकि मैं ना पढ़ाते पढ़ाते याद कर नहीं लिया हूँ, याद हो गया है, ठीक है। तो देखिए मैं बताता हूँ जुगाड़। जुगाड़ देखो, क्योंकि इंडिया में ना जुगाड़ बहुत चलता है, जुगाड़ से हमारे देश की सरकार चलती है ना। तो जुगाड़ देखो, देखो बाबू, जुगाड़ ये है कि पहले हम साइन का सारा मान आपको निकालना बताएंगे, ठीक है। तो साइन को यहाँ दर्ज कर दीजिए, ये तो बंद कर दीजिए इनको। यहाँ पर आप मान रखिए, मतलब हमें जीरो का मान निकालना है, साइन जीरो, फिर साइन तीस का मान निकालेंगे, साइन पैंतालीस का, साइन साठ का और साइन नब्बे का। थोक रेट में निकालेंगे एक बार में सब, ठीक है, डन। अब देखना, दिल थाम के देखना एकदम पूरा जोश जुनून के साथ। और ए चचा, क्लास छोड़ के ना जाना, नहीं बहुत ही मार पड़ेगी, जाना मत अगर सीखना है। देखो, अरे सॉरी यार, वैसे बोला मजाक में, चलो मारेंगे नहीं। अब देखो समझो क्या करना है, हमें नंबरिंग करना है। इनको देखो कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच, ये पांचों पांडव हैं, इनके नीचे गिनती लिखना है। पहले वाले के नीचे जीरो, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर। ओके, अभी सारे मान थोक रेट में इकट्ठा आ जाएंगे, हम्म इकट्ठा सब आएंगे। देखा, पहला स्टेप में गिनती लिखा, दूसरे में सबको चार से भाग करो, सबको चार से भाग करो। अब ये मत पूछना चार से भाग काहे कर रहे हो, ये ट्रिक है, याद कर लो, इसे याद कर लो। पहले जीरो से लेकर के चार तक गिनती लिखा, फिर सबको चार से भाग किया। इनको हल कर लीजिए जो भी हल हो सके। तो भैया जीरो में किसी से भाग करते हैं जीरो आता है, वन अपान फोर कुछ भी नहीं होगा, वन अपान फोर ही रहेगा।
ये देखिए कटे पीटेगा तो एक बटा दो आएगा, कोई डाउट नहीं ना। देखो बाबू ये कुछ नहीं होगा, हल वल उतना ही रहेगा, ये होके वन हो जाएगा। ये हमने क्या किया, इनको सिंप्लीफाई किया। अगले लास्ट स्टेप में बाबू सभी का क्या करोगे, वर्गमूल कर लोगे, बस सबका वर्गमूल कर लो, आंसर आपके सामने आ गया चरण बंधन करता हुआ। नीचे दिख रहा है ना, तो जीरो का वर्गमूल हमेशा क्या होता है भैया, जीरो होता बाबू। वन अपान फोर, देखो वन का वर्गमूल वन होता है, फोर का टू होता है, यानी हम कह सकते हैं इसका वन अपान टू। ठीक है, मान फाइनल होता जा रहा है, थोड़ा सा सेकंड रुकना, मैं दिखा दूंगा इसको क्लियर आपको स्क्रीन पर। जो थोड़ा छूट रहा है ना वो भी देख लो, बिल्कुल टेंशन मत लेना यार, एक भी पैसे का आप टेंशन मत लेना। चलो दिख रहा है ना वन अपान टू। देखो भाई इसमें देखो वन का वर्गमूल वन हो जाएगा बाबू, लेकिन दो का वर्गमूल नहीं निकलेगा पूरी तरह से, तो दो का वर्गमूल अंडर रूट दो में ही रहेगा। अब भी थोड़ा कम दिख रहा है, हम्म दिख रहा है पूरा ना, क्यों मेरी इज्जत देखना चाहते हो भाई? आ, नीचे थोड़ा सा गंदा टाइप का दिखता है, ये लो देख लो, मेरी इज्जत भी देख लो तुम लोग। चलो ये ठीक है। इसमें देखो तीन का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो रूट तीन ही रहेगा, चार का वर्गमूल निकल जाएगा तो दो बचेगा। ठीक है, डन। वन का वर्गमूल क्या होगा, वन। अब देखो रटना नहीं है चाचा, किताब खोल लो जहां भी तुम्हें मिले, किताब में देखो दिया है। साइन जीरो का मान जीरो होता है, साइन तीस का मान क्या होता है बाबू, एक बटा दो होता है, साइन पैंतालीस अंश का मान एक बटा रूट दो होता है, साइन साठ अंश का मान रूट तीन बटा दो होता है, साइन नब्बे अंश का मान वन होता है। बोलो कितना मस्त तरीका है ना, जुगाड़ मस्त है ना चाचा। याद नहीं करना तुम्हें, बिल्कुल नहीं रटना है, एकदम याद करना ही नहीं है, बिंदास खा के सोना है, याद वाद नहीं करना है। मैथ सिर्फ समझा जाता है, याद नहीं किया जाता है। अब तुरंत लाइक कर दो फट से अगर समझ में आ गया, आया ना। कुछ लोग मने मन गरिया रहे हैं, साइन का तो बता दिया, कास वाला के बताए और टेन वाला के बताए भाई, और भी तो है ना इनके, उनको भी बताता हूँ। चलो जब लल्लू लाल आ गए तो फिर दूसरे लोग काहे नहीं आएंगे। इसको लिख लिया, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, मैं हटाता हूँ, बहुत जल्दी करो भाई, फटाफट फटाफट हो गया, जल्दी करो। अब मैं अपनी इज्जत ऐसे थोड़ी दिखाता रहूँगा ज़्यादा देर तक। चलो हटा दिया ना मैंने, ठीक है। अब देखो समझो, ए भाई क्वेश्चन हटा दो, क्वेश्चन हटा दो स्क्रीन से। चलो समझो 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 समझो। कॉस वाले में क्या करते हैं हमारे साथियों, कॉस वाले में एक काम करते हैं, वो क्या करते हैं, उसमें भी तरीका यही होता है। देखो बाबू क्लास को पूरा देखना, बार बार बोल रहा हूँ, सीखना है तो पूरा देखना और नहीं सीखना है तो फिर तुम कुछ भी करो। कास वाले में भी ऐसे होता है, लेकिन उसमें गिनती थोड़ा उल्टा लिखते हैं, हाँ थोड़ा उल्टी बुद्धि का है वो, बस बैल बुद्धि जिसे बोलते हैं देसी भाषा में।
ये दोनों भाई भाई हैं, एक के माई बाप के लड़के हैं साइन कास, लेकिन एकवा ना सीधा है, एकवा थोड़ा बेड़ है। बेड़ मतलब जानते हो, थोड़ा बैल बुद्धि का है। देखो कैसे आ, कास वाले के लिए यहाँ निकालेंगे, आ, ऐसे ही सब कुछ लिखेंगे जैसे उसमें लिखे थे, आपको बदलना नहीं था, ये मैंने थोड़ा अच्छा ज़्यादा दिखाने के लिए मिटा दिया। इसमें क्या करते हैं बाबुआ, इसमें ना नंबर वैसे जीरो से ही लिखा जाता है, लेकिन उधर से लिखते हैं। साइन वाले में इधर से लिखना शुरू करा था ना, कॉस वाले में इधर से लिखेंगे, zero one two three four. बाकी सारी वजह ही वैसे ही करते हैं। चार से भाग कर रहे थे, इसमें भी चार से ही भाग करेंगे, सब कुछ वैसे करेंगे। ये हल हो जाएगा, वन आ जाएगा, आपको पता है कट जाएगा। ये तीन बटा चार कुछ नहीं होगा, ये कट जाएगा, वन अपान टू आ जाएगा, ये वन अपान फोर ऐसे रहेगा, ये जीरो हो जाएगा। ठीक है ना बाबू, समझ में आ रहा है ना? मैं सामने से हट भी जाऊं तो तुम टेंशन मत लेना एक भी पैसे का। चलो डन। अब सभी का वर्गमूल कर दो फटाफट फटाफट, सभी का वर्गमूल कर दो। हाँ फटाफट कर दो कर दो कर दो। एक का वर्गमूल एक, रूट तीन का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो रूट तीन ही रहेगा। चार का वर्गमूल निकल जाएगा दो आ जाएगा। एक का वर्गमूल एक, दो का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो अंडर रूट दो ऐसे रहेगा, एक बटा दो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वन का वर्गमूल वन होता है, चार का वर्गमूल दो होता है। ये वर्गमूल का चिन्ह लगा मतलब दोनों का निकलेगा, जीरो का जीरो होता है, मिला लो। साइन जीरो का मान एक, sorry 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 sine नहीं कॉस, अरे वो तो तुम्हें दिख ही रहा कॉस लिखा है। कॉस जीरो का मान वन, कॉस तीस अंश का मान एक बटा रूट दो, ए सीधा बोलो रूट तीन बटा दो। कॉस पैंतालीस अंश का मान one upon root two, cos साठ अंश का मान one upon two and cos नब्बे अंश का मान जीरो। अब बोलो साइन कॉस आ गए ना भैया। हो त्रिकोणमितीय अनुपात में साइन कॉस ही मुख्य है, साइन कॉस ही मुख्य है। एक प्रधानमंत्री है हमारे देश के, एक राष्ट्रपति हैं। नहीं, राष्ट्रपति की कम वैल्यू होती है एक प्रकार से, उनकी ज़्यादा मतलब जरूरत नहीं पड़ती है। एक प्रधानमंत्री जी हैं, गृह मंत्री हैं, बाकी नीचे सब वैसे लल्लू पंजू हैं। समझ गए ना किन की बात कर रहा हूँ मैं? अरे इनकी सबकी, नहीं तो कोई क्लेम कर दो मेरे खिलाफ। चलो देखो समझो, कहने का मेरा ये मतलब था कि साथियों त्रिकोणमितीय अनुपात में कुल छह अनुपात होते हैं, साइन कॉस टेन, और दो इनकी पत्नियां होती हैं सबकी अलग अलग। कैसे अभी देखो बता रहा हूँ। तो मेन तो साइन कॉस टेन होते हैं, लेकिन जब साइन कॉस का आ जाता है ना तो टेन अपने पीछे पीछे लगा रहता है। जैसे है ना, कैसे भाई, बहुत बड़ा भक्त है टेन, इनका सेवक है एक प्रकार से, जैसे श्री रामचंद्र जी और सीता मैया जी के सेवक थे श्री लक्ष्मण महाराज जी, है ना। जब वो वन को गए थे भगवान, तब भी वो साथ में गए थे सेवा करने के लिए। तो उसी तरह से टेन क्या है, इन दोनों को बहुत बड़ा भक्त है। देखो बताता हूँ कैसे, अब समझना। आप कहोगे ये टेन वाले के लिए इतना नौटंकी बता रहे हो का? हाँ, पहले मुझे ये बताओ, क्या आपको साइन कॉस ये निकालना आया समझ में कि नहीं, मुझे ये बताओ। सभी बताना, ईमानदारी से बताना, बिल्कुल दिल खोल के बताना, आया समझ में? आया ना? देखिए साथियों, अब आपको याद नहीं करना पड़ेगा। याद करने का मैं जुगाड़ बताता हूँ, मैं जुगाड़ बताता हूँ तुम्हें नब्बे तक कैसे याद करोगे। मैंने मिटा भी दिया, कुछ लिखा भी नहीं स्क्रीन पर, लेकिन अगर मैं अब तुमसे पूछूं कि बचवा ये बताओ साइन पैंतालीस अंश का मान कितना आया था, जरा सोचो आधा मिनट, साइन पैंतालीस अंश का मान कितना आया था? तो बाबू आपको पता है कि मैंने क्या पूछा है तुमसे, साइन पैंतालीस का वैल्यू ना। एक मिनट के लिए सोचो, हमने अभी कितने मान निकाले थे या फिर कितने आपको बताए हैं। एक जीरो का बताया था, एक तीस का बताया था, एक पैंतालीस का बताया था, एक नब्बे का बताया था। जीरो तीस पैंतालीस साठ का भी एक बताया था, एक नब्बे, पांच बताया था ना। तो भैया हो जीरो से इसमें काउंटिंग करते थे, आपने देखा ना, पहले जीरो लिखा था, फिर तीस लिखा था, फिर पैंतालीस, फिर साठ। तो जीरो तीस पैंतालीस, यानी पैंतालीस तीसरे नंबर पे आया था। किस पे आया था? तीसरे पे। जीरो तीस पैंतालीस तीसरे पे आया था ना, आया था ना। तो तीसरे पे हम लोगों ने क्या किया था, सोचो, गिनती लिखना शुरू किया था जीरो से, तो जीरो वन टू, यानी तीसरे नंबर पे हमने क्या नंबर लिखा था, दो लिखा था। यही तो लिखा था कि कुछ और लिखा था? अभी साइन जब मान निकाला था सारा देखा था ना आपने, तो फिर क्या किया लास्ट में, चार से सबको भाग दिया था। तो भैया इनको भी चार से भाग दिया था, इसका मतलब हमने अपने दिमाग में ये करना है, हल आ जाएगा आधा मिनट में। यानी हमारा फाइनल में एक बटा दो आया था, लास्ट मैंने इनका वर्गमूल निकाला था, मालूम है ना। तो बबुआ वन का वर्गमूल वन होगा, दो का वर्गमूल अंडर रूट दो होगा, यानी साइन पैंतालीस का मान एक बटा रूट दो आएगा। ये आपके दिमाग में इतना हल हो जाना चाहिए। बोलो हो जाएगा कि नहीं? हो जाएगा ना। जैसे आपसे कोई पूछा साइन पैंतालीस, आप तुरंत समझ जाओ कि साइन पैंतालीस के नीचे दो लिखा था काउंटिंग में। दो क्यों लिखा था? क्योंकि जीरो तीस पैंतालीस तीसरे नंबर पे आता है ये, इसके नीचे दो लिखा था क्योंकि सबसे पहले वाले पे जीरो था। हाँ, फिर क्या किया, चार से भाग दिया था, तो भाई दो को चार से भाग करोगे बटा दो आएगा, फिर वर्गमूल निकालना होता है, इतना आएगा, याद हो गया। ऐसे अगर हम बात करें साइन साठ की, साइन साठ की आप सोचो साइन साठ साइन पैंतालीस के बाद ही हम तो आता है, साइन पैंतालीस के बाद ही तो साइन साठ आया था ना भाई। पहले साइन जीरो का, फिर तीस का, फिर पैंतालीस, फिर साठ, यानी चौथे नंबर पे आ रहा है। तो जिस नंबर पे आएगा उससे एक कम गिनती इसके नीचे लिखी जाती है। जो तीसरे पे आया था उसके नीचे दो लिखा था और जो चौथे पे आया था उसके नीचे तीन लिखा था। तो ये चौथे पे आ रहा है यानी इसके नीचे तीन लिखा था। तीन लिख के क्या किया था, चार से भाग दिया था, ये तुम सबको पता है। उसके बाद हमने इनका वर्गमूल किया था हल करके, तो वर्गमूल करेंगे तो तीन का वर्गमूल रूट तीन हो जाएगा, चार का वर्गमूल दो हो जाएगा, यानी हम कह सकते हैं साइन साठ का मान रूट तीन बटा दो आएगा। बोलो समझ में आया कि नहीं? भले बीस मिनट लग जाए, इसमें आधा घंटा लग जाए, लेकिन तुम्हें याद हो जाना चाहिए। अगर फिर भी नहीं याद किए तो फिर हमारी गारंटी नहीं है बेटा, पढ़ो चाहे ना पढ़ो। हाँ, फिर वही कहेंगे ना, गुरु को दक्षिणा कैसे है, सॉरी पंडित जी को दक्षिणा से काम, बर मरे चाहे कन्या, समझ गए ना। लेकिन आप लोग दक्षिणा भी तो नहीं देंगे, ये वो मुसीबत है। चलो ठीक है, फटाफट लिख लो भाई। देखो ऐसे नहीं, ऐसे नहीं बोलना चाहिए, गंदी बात है। पढ़ाई करिए ईमानदारी से, मैं मेहनत से पढ़ा रहा हूँ, आप मेहनत से पढ़ो। कुछ तो कमेंट के चक्कर में पढ़ा। देखो पंकज कुमार, मोहित, मनीष, अनुपम, और कौन कौन है ये, पूनम, प्राची। अरे भाई पढ़ लो, कमेंट के चक्कर में ना पढ़ो, मैं कमेंट नहीं पढ़ूंगा किसी का। देखो बाबू आप लोग ना आ, कमेंट जो है करो ठीक है, लेकिन कमेंट का रिप्लाई सर आपको लिखित में दे रहे हैं नीचे, देखो पढ़ते जाओ उसे, जैसे बोल रहे हैं वैसे करो। कोई और डाउट है, नंबर चल रहे हैं उन पर कांटेक्ट करो, लेकिन अगर कहो कि हम बात करते रहें तो पढ़ा कहाँ पाएंगे, फिर पढ़ाई नहीं हो पाएगी ना भाई। हम्म इसलिए पढ़ाई भी होती रहे मस्त तरीके से। चलो साइन कॉस को आप याद करने का सिस्टम जान गए, ऐसे कॉस वाले में भी कर लोगे, याद करने का तरीका बता दिया मैं। उसके बाद क्या करेंगे, बात आती टेन की। आप कहोगे टेन का तो बताया नहीं। जैसे अगर हमें टेन तीस का मान निकालना है ना बाबू, तो टेन तीस का मान निकालने के लिए साइन तीस अंश के मान को कॉस तीस अंश के मान से भाग देते हैं। यही एक तरीका है, बस यही एक तरीका है। साइन तीस अंश का मान निकालना अभी मैं तुम्हें सिखा दिया हूँ। साइन तीस अंश का मान मतलब जीरो तीस पैंतालीस ऐसे गिना था ना, तो जीरो और तीस दूसरे नंबर पे आता ना भाई, पहले नंबर पे जीरो दूसरे पे तीस, तो दूसरे पे आता मतलब इसके नीचे वन लिखा था, फिर दो से भाग दिया था एक बटा दो, फिर वर्गमूल निकाला था। बता देता हूँ देखो, अभी जीरो का निकाला था, फिर तीस का, फिर पैंतालीस, फिर साठ, फिर नब्बे, यही निकाला था ना पाँचों। हमने इसके नीचे काउंटिंग किया था तो zero one two three four ऐसे लिखा था, सबको चार से भाग दिया था ना, तो भाई इनको भी चार से भाग दिया था ना, हाँ। फिर सबका वर्गमूल किया था ना, इनका वर्गमूल किया था ना, चार का वर्गमूल दो आया था ना, यानी साइन तीस का मान एक बटा दो आया था। डन। इसी तरह से कॉस तीस अंश का मान क्या आया था, पीछे साइड से रूट तीन बटा दो आया था। एक बात याद रखना, जो मान साइन तीस साइन तीस का होता है वो मान कॉस साठ का होता है, और जो मान कॉस साठ का होता है वो मान साइन तीस साइन तीस का होता है। ठीक है, तो ये है, इनको हल कर लीजिए। आपको मैं एक तरीका बता दूं, एक सूत्र बता दूं, आप इसे लिख लो कहीं भी, गाड़ के रख लो ले जाके मूंद के, कोई देख ना पाए। हम्म अगर कहीं ए बटा बी और नीचे सी बटा डी है ना चाचा, तो क्या करोगे पता है, ऐसे करते हैं ऐसे, यानी ए गुणे डी होता है और बी गुणे सी होता है, यह सूत्र है, याद रखना। ठीक है, अगर कहीं ए बटा बी और सी बटा डी रहता है तो ए का गुणा डी में होता है, बी का गुणा सी में होता है, यानी सबसे ऊपर का नीचे में और बीच बीच का। तो उसी तरीका इसमें भी करेंगे, सबसे ऊपर का सबसे नीचे में, यानी वन इंटू टू और ये टू इंटू रूट तीन।
ये कट गया, एक बटा रूट तीन बचा, यानी साइन कॉस दोनों मिला के हल किया तो टेन का मान वन अपान रूट थ्री आया। इस तरह से आप टेन का कोई भी मान निकाल सकते हो। बोलो निकाल लोगे कि नहीं? आप मुझे कमेंट करके बताओ सभी फटाफट कि टेन पैंतालीस अंश का मान क्या होगा और फिर टेन साठ अंश का मान क्या होगा। ए इतना में काम नहीं चलने वाला। टेन नब्बे का भी बताओ, चल बताओ फटाफट बताओ। सारा कमेंट आपको लिखित में रिप्लाई मिलेगा, सर आपको रिप्लाई कर रहे हैं भाई, परेशान ना रहो। अनुपम जी बिल्कुल कमेंट तुम्हारा दिख रहा बेटा, ठीक है। महेंद्र कुमार, सुधांशु, ठीक है ठीक है। रघुबीर बिल्कुल कमेंट दिख रहा है, सबका कमेंट आ रहा है। कुछ बच्चों सोच रहे होंगे मेरा तो नाम ही नहीं बोल रहे हैं। देखो बाबू पढ़ाई कर लो, मैं सबको देख रहा हूँ कौन पढ़ रहा है कौन नहीं पढ़ रहा है, कौन क्या कर रहा है, ऐसा नहीं है नहीं देख रहा हूँ, लेकिन हम आपका नाम ही बोलेंगे तो पढ़ा नहीं पाएंगे ना, इसलिए पढ़ाने दीजिए। नहीं समझ में आता कमेंट करिए। और हाँ, आप हमारी प्रीमियम क्लास भी ले सकते हैं, special class, P V R study app download करके अगर आप जाके क्लास टेंथ का मैथ ज्वाइन करते हैं ना, तो हम आपको आप अपनी स्पेशल क्लास भी देते हैं, उसमें कुछ स्पेशल मिलता है। एक बार ट्राई कर लीजिए अगर ना यकीन हो तो। चलें आगे बढ़ें, चलो ठीक है डन। तो अब हम चलते हैं एक्सरसाइज पे, एक्सरसाइज एट पॉइंट टू, ठीक है, एट पॉइंट टू पे चलते हैं, है ना बाबू? हम्म चलें डन, चलिए ठीक है। देखिए आप समझिएगा, एक्सरसाइज हम लोग करेंगे ये तो बात ठीक है, लेकिन आपके लिए इसमें कुछ मुसीबत हो सकती है। वो क्या कि इतना देर आपने इसे सीखा, अब इसके बाद एक्सरसाइज करेंगे तो कुछ बच्चे कहेंगे हाँ ये तो इंट्रोडक्शन आप बताए ही नहीं। तो ये वीडियो ना इंट्रोडक्शन पार्ट में कर देते हैं, है ना। एट पॉइंट टू का क्या हो जाएगा, ये ये इंट्रोडक्शन हो जाएगा। इंट्रोडक्शन के बाद अगले में डायरेक्ट क्वेश्चन होगा। तो चलिए अगला वीडियो जरूर देखना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई होगी। Thank you, उसमें क्वेश्चन कराऊंगा डायरेक्ट।